Hello friends, welcome back to channel Sandeep Kumar Soni. आपका इस इंटरेस्टिंग video में स्वागत करता हूं। आज बात करूंगा फार्मा के अंदर Digitalmarketing के ऊपर। बहुत सारे मेरे फ्रेंड ऐसे हैं जो कि बी फार्मा कर रहे हैं या फिर एम फॉर्म कर रहे हैं या एम फॉर्म करने के बाद इंडस्ट्री के अंदर या मार्केटिंग के अंदर कहीं भी जॉब कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि मैं फार्मा के अंदर कुछ Digitalmarketing करूं या डिजिटल तरीके से फार्मा के अंदर मैं कुछ काम करूं तो कैसे होगा, मैं फार्मा का डिजिटल वर्क कैसे कर पाऊंगा, Digitalmarketing कैसे कर पाऊंगा, या मैं एडवांस चीज़ों को कैसे सीख के कहाँ पे मुझे जॉब मिलेगी, कहाँ मुझे अप्लाई करना चाहिए। तो फ्रेंड उसका मैं आपको इस video के अंदर बताऊंगा। देखो, क्योंकि फार्मा का जो Digitalmarketing वाला पोर्स है ना, वो पोर्शन है वो कहीं भी ओपन नहीं है, ऐसा कुछ वैकेंसी नहीं आती कि हाँ भाई मुझे एक फार्मासिस्ट इस चीज़ के लिए चाहिए, मतलब फार्मासिस्ट चाहिए विद द डिजिटल एड जिसको आता हो, फेसबुक ऐड आता हो, इस टाइप का एडवर्टीजमेंट कोई भी चीज़ ऐसा देखने को मार्केट के अंदर नहीं मिलता है, राइट। जो भी आपको एडवर्टीजमेंट दिखता है वो कोर जो फैसिलिटीज़ है, कोर जो जॉब्स हैं उसी का देखने को मिलता है। तो अगर आप फार्मा के अंदर आप काम करना चाहते हैं डिजिटल में कि नहीं मैं फार्मा के अंदर डिजिटली काम करूंगा, देखो फार्मा के अंदर डिजिटली ना बहुत ज़बरदस्त स्कोप है, ठीक है। एक तो डिजिटल जो डाटा एंट्री वाला चल रहा है वो तो एक अलग स्कोप है जहाँ पे आप डेटा एंट्री को सीख के जाके आप काम कर सकते हैं, ठीक है, डेटा एनालिस्ट एनालिस्ट के तौर पे। बट इसके अलावा बहुत सारे काम ऐसे हैं जो एज ए मेडिकल रैप रहते हुए आप मेडिकल रैप मतलब हैं तो भी काम कर सकते हैं, अगर आपने बी फार्मा पास आउट किया है, डी फार्मा पास आउट किया है, या फिर आप एम फॉर्म भी पास आउट किए हो तो भी आप कर सकते हो। लेकिन देखो डिजिटल स्पेस में काम करने के लिए, डिजिटल वर्ल्ड में काम करने के लिए फ्रेंड, चाहे वो फार्मास्यूटिकल फील्ड हो या कोई और फील्ड हो, अगर आप इसके यहाँ आना चाहते हो तो आपको उन चीज़ों की समझ होनी चाहिए। जब तक आपको डिजिटल स्पेस का समझ नहीं होगा ना तब तक आप नहीं जा सकते। देखो अभी तक क्या होता है, जैसे मुझे मेडिकल रैप बनना है तो मैं कुछ भी नहीं आता, मेडिकल रैप की थोड़ी सी Preparation किया और गए और हमको जॉब मिल जाएगा। नहीं दोस्त, ये इंटरनेट है, यहाँ टैलेंट का ही सब कुछ पूछ है, बिना टैलेंट के कुछ नहीं है। टैलेंट है तो सारा काम आता है। हमें मेडिकल रैप का ज़्यादा कुछ नहीं आता तो कोई इधर उधर की कंपनी मिलेगी, हम ज्वाइन कर लेंगे, धीरे धीरे थोड़ा बहुत सीख लेंगे, हमारा काम चल जाएगा। बट इंटरनेट के वर्ल्ड में ना ऐसा नहीं होता। या अगर आप थोड़ा सा आ रहा है ना तो फिर आप काम नहीं करो, थोड़ा सा आओगे तो फिर दूसरा ही काम कर सकते हो। बट फार्मा के अंदर अगर आपको Digitalmarketing करना है, स्कोप तो बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन आपको यहाँ पे चीज़ें आनी चाहिए। क्या आना चाहिए, कैसे आप आ सकते हो? देखो सबसे पहले आप Digitalmarketing में आना चाहते हो ना तो आपका अपना खुद का YouTube चैनल होना चाहिए, Instagram पेज होना चाहिए या Facebook आना चाहिए, होना चाहिए, ठीक है। और आपको कंटेंट जनरेट करना आना, जैसे मैं क्या हूँ, एक कंटेंट क्रिएटर हूँ, मैं YouTube पे videos बना के डालता हूँ, तो मैं क्या हूँ, एक डिजिटल मार्केटियर भी मैं हो गया, एक मैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर भी हो गया, ठीक है। तो मुझे कंटेंट क्रिएट करना आता है, मुझे डिजिटल चीज़ों की समझ है। इसके साथ ही मैं क्या करता हूँ, जो कंपनीज है मैं उनको सजेशन देता हूँ। तो ऐसे ही आपको क्या होनी चाहिए, इस डिजिटल स्पेस की समझ होनी चाहिए। अब बोलोगे सर मैं YouTube देखता हूँ, मुझे बहुत अच्छी समझ है, सिर्फ बहुत अच्छा कहने से आपको समझ है ये कोई नहीं मान लेगा। अगर आप अपने आप को प्रूव करके बताते हो कि हाँ नहीं मुझे YouTube की अच्छे से समझ है, YouTube के अंदर मैं इस चीज़ को ऐसा कर सकता हूँ, तो वो आप पहले करके दिखाओ, तभी यहाँ पे दूसरा आदमी ट्रस्ट करेगा। जैसे कि मैं बताऊं, अगर आप मान लो Digital Marketing करना चाहते हो प्रोडक्ट का, ठीक है, तो आप अपना एक YouTube चैनल, Facebook और Instagram चैनल बनाओ और उसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट मेडिसिन को ना शूट करो, वीडियो शूट करो और उनको प्रेजेंट करो। ये मत बताओ मेडिसिन के बारे में वहाँ जाके नहीं बताना है आपको, यहाँ वहाँ पे YouTube videos बना के ये बताना है कि किसी मेडिसिन को कैसे प्रेजेंट किया जाता है, कैसे उसके बारे में हम बात कर सकते हैं, उसका स्टोरी टेलिंग कैसे होना चाहिए, उसका प्रेजेंटेशन कैसे होना चाहिए, मेडिसिन का ट्रांजिशन कैसे होना चाहिए, मेडिसिन को हम प्रेजेंट कैसे कर सकते हैं। अब देखो ड्रग को तो हम प्रेजेंट नहीं कर सकते, ड्रग को ऑनलाइन सेल नहीं कर सकते, बट यस हम न्यूट्रास्यूटिकल को सेल कर सकते हैं, हम आयुर्वेदिक को सेल कर सकते हैं, हम कॉस्मेटिक आइटम को सेल कर सकते हैं, हम ओटीसी को सेल कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, वो वे दिखाना है। आपको पहले डिजिटल चीज़ों को समझना है और उन चीज़ों का यूज करके आपको वे दिखाना है। Different different digital marketing hashtag use करिए आप जो है digital marketing, pharma digital marketing, और उसको YouTube Instagram पे डालिए। जब आप ये करने लग जाएंगे, आप 10 20 50 100 videos बनाएंगे, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली जो फार्मा स्टार्टअप कंपनीज हैं या जो बिग कंपनीज है, हर कोई देखो इंटरनेट पे ना हर कोई एक दूसरे को देख रहा था। आपको कोई अच्छा काम आप कर रहे हैं ना, उसमें आपका एक भी वीडियो, आपका एक भी पोस्ट वायरल होता है ना, उसकी वजह से आपके पास काम की भरमार आ जाती है, ठीक है। चलो मैं बोलता हूँ काम का भरमार भी नहीं आएगा, छोटी छोटी कंपनियां थोड़ा थोड़ी चीज, थोड़ी थोड़ी चीज़ों के लिए आपको अप्रोच करना शुरू कर देती है, तो आप उनके लिए काम करने लग जाएंगे, आपको एक्सपीरियंस मिल जाएगा। लेकिन बट आपके पास वो स्किल सेट है जिसके लिए कोई आपको कॉन्टेक्ट करे फ्रेंड, वो आपको पहले डेवलप करके दिखाना पड़ेगा, पहले आपको प्रूव करना पड़ेगा। आज अगर मैं कंसल्टेशन करता हूँ, ठीक है, कंपनी मेरे प्रोडक्ट्स परचेज करती हैं या मुझसे कंसल्टेशन लेती हैं, मुझसे टाई अप लेती हैं, बहुत सारा सजेशन लेती हैं, उसका बहुत बड़ा रीज़न ये है कि YouTube के ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा कंटेंट प्रोड्यूस किया है, जिसकी वजह से जो प्रॉब्लम में चल रहा था तो कुछ समझ में आता है हाँ नहीं इस आदमी से बात करने में मुझे बेनिफिट होता है, या फिर मेरी मेरे videos को देखने के बाद वो अपनी कंपनी के अंदर इंप्लीमेंट करता है और उसको कुछ ना कुछ पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है, उसका कहीं ना कहीं चीज़ें बेनिफिट होती हैं। या फिर वो बहुत ज़्यादा लॉस में जा रहा होता है, फिर मेरी बताई हुई चीज़ों को यूज करता है तो उसको बेनिफिट मिलता है, देन वो मेरे पास में आता है। सेम ऐसे ही आपको वो चीज़ें सुझानी पड़ेंगी, वो चीज़ें बतानी पड़ेंगी। बहुत सारे लोग मेरे फ्रेंड्स हैं जो कि फार्मा के फार्मा में आके डिजिटल तरीके से काम कर सकते करना चाहते हैं, बट आपको जब तक ये चीज़ प्रूव नहीं करेंगे तब तक नहीं हो पाएगा, ठीक है। एक तो ये सोशल मीडिया मार्केटिंग मैंने बताया कि जो इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग है वहाँ मतलब आप ये बताओगे कि सोशल मीडिया के थ्रू ब्रांड को ग्रो कैसे किया जाता है, ठीक है। ये आप टेक्निक शेयर करो कि इस ब्रांड को ऐसे प्रेजेंट करेंगे, इस तरह से जो इंगेजमेंट रेशियो होगा ऐसा आएगा, देन आपके videos को ऑटोमेटिकली लोग लाइक करना शुरू कर देंगे, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा वीडियो शूट करने के बहुत सारे तरीके लोग डालते हैं, लोग ब्लॉगिंग का तरीका डालते हैं, लोग कार चलाने का तरीका डालते हैं, कार कार सेफ्टी, बहुत सारे तरीके लोग ऑनलाइन बताते हैं और उसको लोग देखते हैं और उस इंडस्ट्री के लोग उनके पास प्रमोशन के लिए, उनसे जुड़ने के लिए, उनसे सजेशन लेने के लिए जाते हैं। सेम काम आपको करना पड़ेगा, चाहे आप बी फार्मा हो चाहे आप एम फार्म हो। दूसरा तरीका क्या है कि आप यहाँ पे कैसे काम कर सकते हो, कैसे आप अप्रोच कर सकते हो। दूसरा तरीका ये है कि अगर आप ऑनलाइन या फेस दिखा के ऐसे ऑनलाइन काम नहीं करना चाहते हो, आप दूसरे स्किल्स डेवलप करना चाहते हो, दूसरे तरीके से काम करना चाहते हो, तो फिर आपको वो स्किल सेट अपने अंदर डेवलप करना पड़ेगा।
जैसे कि वेबसाइट डेवलपमेंट हो गया, ठीक है, वेबसाइट डेवलपमेंट, अभी वेबसाइट डेवलपमेंट करना बहुत आसान है। आप वर्डप्रेस के ऊपर जाके वेबसाइट डेवलप कर सकते हो, विद इन दो मतलब दो टू थ्री डेज के अंदर वेबसाइट डेवलप हो सकती है अगर आपने सीख लिया तो, बट आपको आना चाहिए। अभी फार्मा का किसी प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाला वेबसाइट डेवलप कैसे होना चाहिए, वेबसाइट के अंदर प्रेजेंटेशन कहना हो कैसे होना चाहिए, कौन सी चीज़ कैसे आनी चाहिए, कैसे जानी चाहिए, ये आपको अपने videos के माध्यम से बताना पड़ेगा लोगों को। या फिर आपने वेबसाइट कोई डेवलप किया तो डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज को अप्रोच करना पड़ेगा कि आप अपना प्रोडक्ट ऑनलाइन लेके आइए। फार्मा स्टार्टअप को आपको आपको अप्रोच करना पड़ेगा। अब ये यहाँ क्वेश्चन आएगा, सर फार्मा जो स्टार्टअप है मुझे उसके बारे में पता चला, कहाँ से पता चलेगा कि हाँ भाई वो फार्मा कंपनी है। देखिए इसका तरीका भी मैं आपको बताता हूँ। जब भी कोई डोमेन परचेज होता है तो जब जितने भी फार्मा कंपनी होंगे उनका डोमेन हमेशा फार्मा से रिलेटेड नाम से पता चल जाएगा आपको। तो वो डोमेन अथॉरिटी से आप email ID and phone number पा सकते हैं जिन लोगों ने जो है अब वो नया डोमेन खरीदा हुआ है, ठीक है। जितनी Digital Marketing एजेंसी है वो लोग ऐसे फाइंड आउट करती हैं, सबके पास मेल एंड मैसेज भेजती हैं और वहाँ से कस्टमर एक्वायर करती हैं। अंडरस्टैंड? जैसे आप कोई भी डोमेन खरीदोगे तो आपके पास ऑटोमेटिकली दुनिया भर के कॉल आने लग जाएंगी, सर आपने वेब डोमेन खरीदा, आप वेबसाइट बनवाना चाहते हैं, ये कराना चाहते हैं, वो कराना चाहते हैं, सब वहाँ से इंटरनेट के थ्रू सारा डिटेल मिल जाता था। वैसे आप भी लेंगे और कंपनीज को अप्रोच करेंगे। कंपनी पे अप्रोच करके अगर आप ये बताते हैं, देखो इस टाइम पे जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ ये कोई काम नहीं करता है। यहाँ कंपनीज ढूंढ रही हैं कि यार कोई मुझे मिल जाए और मेरा डिजिटल काम कर दे, डिजिटल काम होगा कैसे, अंडरस्टैंड। उनको ज़रूरत बहुत है, लेकिन कोई पर्टिकुलर पर्सन ऐसा नहीं है जो इस टाइप की चीज़ हेल्प कर रहा हो। हाँ कंपनीज है, ऑर्गेनाइजेशंस है, एजेंसीज है, लेकिन इनको जाना पड़ता है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा पे करना पड़ता है। आप काफ़ी कम में ये पैसा लेके काम कर सकते हैं। तो आप वेबसाइट डेवलपमेंट सीख लीजिए, आप एसईओ करना सीख लीजिए, फेसबुक एडवर्टीजमेंट सीख लीजिए। उसके बाद आप कंपनीज को आप अप्लाई करिए कि सर अगर आपके पास कोई ओटीसी टाइप का ब्रांड है, आपके पास कोई कॉस्मेटिक ब्रांड है, तो मैं आपके सेल को बूस्ट कर सकता हूँ। आप मुझे दो महीने तीन महीने का टाइम दीजिए और इतना कॉस्ट आप अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो मैंने इतने ब्रांड को ग्रो किया, मैं आपके ब्रांड को भी ग्रो कर दूंगा। इसके अलावा जो बड़ी कंपनीज है वहाँ भी आप चाहो तो अप्रोच कर सकते हो। जैसे द डर्मको की बात करें, टी एन डब्ल्यू की बात करें, मामा अर्थ की बात करें, गाइनोवेदा की बात करें और हर बतन की बात करें, फॉरमैन की बात करें, बहुत सारी कंपनी जैसे डिजिटल स्पेस में लॉन्च हो रही है जो मतलब इस टाइप के प्रोडक्ट्स बेच रही हैं। तो आप उन कंपनीज को भी मैसेज ड्रॉप कर सकते हो इंस्टाग्राम के ऊपर या बाकायदे मेल ड्रॉप कर सकते हो कि आपके पास फार्मास्यूटिकल में इस चीज़ का एक्सपीरियंस है, आपका बैकग्राउंड ये है, आप इन चीज़ों को जानते हो, तो आप उनके सेल को बूस्ट कर सकते हो। सेल बूस्ट करने का तरीका या फिर उनके एडवर्टीजमेंट में जो आपको कमी दिखती है कि आप इसको ऐसे नहीं ऐसे प्रेजेंट करते ज़्यादा अच्छा होता, इसको ऐसे नहीं ऐसे करते तो आपको ज़्यादा अच्छा होता। तो इस टाइप की चीज़ें अगर आप उनको मेल लिखते हैं तो यस डेफिनेट सी बात है फ्रेंड, आप बहुत आसानी तरीके से काम पा सकते हो और यस अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। लेकिन वही बात है कि डिजिटल स्पेस में अगर आपको अपना करियर बनाना है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर, आपको इस इंडस्ट्री को समझना पड़ेगा और उसको समझने का सबसे अच्छा तरीका है यूट्यूब, फेसबुक। यहाँ पे आप एक्टिव हो जाइए, यहाँ पे कंटेंट प्रोड्यूस करने की कोशिश करिए, maximum to maximum content produce करने की कोशिश करिए, जो चीज़ आपके समझ में आता है कुछ नया करिए।
ब्रांड को प्रमोट करने के लिए, और उसके अकॉर्डिंग वही चीज़ें आप बताइए वहाँ पे कि आप ऐसे नहीं ऐसे ही चीज़ को प्रेजेंट करोगे तो हो जाएगा। अब ये सारी चीज़ें आप दूसरे इंडस्ट्री से सीख सक-, सीख सकते हो, एफ एम सी जी से आप सीख सकते हो, कॉस्मेटिक इंडस्ट्री से सीख सकते हो, कैसे क्या चीज़ें हो सकती हैं। और ये सारा का सारा नॉलेज आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। ब्रांड प्रेजेंटेशन कैसे होता है, स्टोरी टेलिंग कैसे होती है, कंटेंट राइटिंग कैसे होती है, प्रोडक्ट प्रमोशन वेबसाइट पे कैसे होता है, उस टाइप का वेबसाइट कैसे जी-, अ, डिज़ाइन करना चाहिए। बस उन सारी चीज़ों को लेके आना है फार्मा के अंदर और फार्मा के अकॉर्डिंग चीज़ों को कन्वर्ट कर देना है और आपको दे देना है। तो ये तरीका है फिलहाल फिलहाल फ्रेंड कि आप जो है, जो लोग भी डिजिटल स्पेस में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं, कैरियर बहुत ही ब्राइट है, पैसे की कहीं कोई कमी नहीं है, आप लाखों रुपए महीने कमा सकते हो, मैं गारंटी दे रहा हूँ। बट आपको उसके लिए वो पेशेंस रखना पड़ेगा, एक साल दो साल, और अपने स्किल सेट को ना दिखाना पड़ेगा, हाँ भाई मुझे ये चीज़ ऐसे आता है, अंडरस्टैंड, तो जो है आपको उसमें हेल्प मिल जाएगी। बाकी और ज़्यादा इन डेप्थ नॉलेज चाहते हो तो मेरे साथ ये कंसल्टेशन, मेरा नंबर आ रहा है फ़ोन नंबर nine zero five eight six two three seven three seven, इसके ऊपर थ्री हंड्रेड रुपीज़ पे करके मुझसे प्राइवेट कंसल्टेशन या काउंसलिंग आप ले सकते हो। मुझसे अब मैं आपको उसमें और ज़्यादा डीपर बता के मैं आपकी हेल्प कर पाऊँगा, ठीक है। जिन लोगों को अगर इंटरेस्टेड है, बहुत ज़्यादा आप करना चाहते हो, आप एम आर नहीं बनना चाहते हो, आप मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में नहीं जाना चाहते हो, आपको टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट है, टेक्नोलॉजी आज इंटरनेट के दम पे हम बहुत कुछ कर सकते हैं, बट वही है कि आपको उस रास्ते पे चलना पड़ेगा, वो स्किल सेट सीखना पड़ेगा, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, अच्छी लगी होंगी चीज़ें। कुछ भी डाउट है, कुछ भी प्रॉब्लम है, कमेंट करिए, मैं आपको रिप्लाई करूँगा, ठीक है। बस ये आगे बढ़ने की चाह आपके अंदर होनी चाहिए बस, ठीक है। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।